सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करिए सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो दे चैनल ओल वीडियो तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाल है गैलरी के बारे में तो जैसे अगर आप MI के यूजर हो, Redmi के यूजर हो तो गैलरी की कुछ सेटिंग्स जो आपको पता होनी चाहिए या तो फिर वो एक्सर हम क्या करते हैं उस चीज को एक्सेस ही नहीं करते तो क्या-क्या फीचर से शाओमी के हम आज के इस वीडियो में जानेंगे तो चले स्टार्ट करते हैं और एक रिक्वेस्ट है इस वीडियो को एकदम हें तक देखें ताकि आपको कुछ नई चीज़े जानने को मिलेगी इस वीडियो में जब हम उपन करते हैं तो यह हमारा में इंटरफेस आप इस तरीके से देख सकते हो जहांपर फोटोस को अगर आप यहां पे श्लाइड कर दो तो यहां पर आल्बम सेक्शन में आप देख सकते हो तो इस तरीके से आपको डायरेक्टरे विज बिसीबल होता है बट अगर आपने कभी यह triple dot पर जो है यहाँ पर select किया होगा तो आपको कुछ option यहाँ पर देखने को मिलता है जो की inbuilt feature है यहाँ पर Xiaomi का तो मैं पहले आपको बता देता हूँ trash bin तो इस trash bin में आपके जो 30 days तक के photos या कुछ भी जो भी data हो आपका अगर आपने delete किया होगा तो यह automatically यहाँ पर जो है store हो जाता है तो यहाँ से आपको जो भी चाहिए आप उस चीज़ को जो है यहाँ पर restore कर सकते हो क्लिक करने के बाद तो एक ही option आपको देखने को मिलता है यहाँ पर आपको मैं बता दूँ अकर settings में हम चले तो यहाँ पर आपको एक option मिलता है sync automatically का आप यहाँ से turn on कर सकते हो accounts and sync पर जाके आपको शाओमी auto sync data कर देना है इस तरीके से कुछ फिर ok कर देना है और item sync नाओ का आपको कुछ option दिखाई देगा तो आप चाहो तो sync कर सकते हो यहाँ फिर cancels कर सकते हो तो शाओमी cloud का आपको अकाउंट दिखाई देगा यहाँ ब store करने का option मिल जाता है तो अगेन यह cloud पर जो है चला जाएगा and आप वही same यहाँ पर interface देख पाऊगे बाद में तो यह थोड़ा time ले रहा है load होने के लिए तो हम back आ जाते है and दूसरा कुछ देखते है so find device आपको जो है on रखना चाहिए अगर by default यह on ही आता है so आपको on ह रखना चीए उसे disable नहीं करना इसके अलावा आपको यहाँ पर sync का button दिखाए देगा इसको आप click करोगे तो यह सारी चीज़े जो है आपकी sync होना चालू हो जाएगी so gallery है messages है so इस तरीके से यह देखिए यह sync हो जाएगा अगर और कुछ चीज़ आपको disable करना हो के कुछ आपको नहीं sync करनी तो आप उस चीज़ को disable कर सकते हो यहाँ से उसके अलावा quick sync का भी option आपको दिख जाता है तो यहाँ पर आपका थोड़ा power consumption ज्यादा होता है quick sync में so आप पर depend करता है यह कोई एक normal सा extra feature दिया है quick sync मतलब sync का sync जो है आपका normally हो गई quick sync करना चाहो तो वो हो जाएगा यहाँ पर आपका so यह देखा हमने cloud का basically यहाँ पर terms and condition और feedback आप देख सकते हो storage को manage करना है तो आप देख सकते हो यहाँ पर तो अप्ग्रेट करने के लिए आपको fees लगेगा जो कि आपको pay करना पड़ेगा बट उसका assets requirement नहीं आगर आपका storage full हो जाता है तो आ sync automatically हमने देखा दूसरा option आप देख सकते हो only use wifi to sync photos and device तो यह आपपर depend करता है अगर आप एक data use करने वाले हो person like आप regularly data use करते हो wifi नहीं यूज करते तो आप इस चीज को आपके इसाप से set कर सकते हो जो wifi users हो इसको enable कर सकते है manage sync album देख सकते हो आप तो यह सारी चीजे देखिए जो आप चाहो तो sync हो जाएगा तो आपको export जो भी है मतलब आप file folders अगर चाहो तो सब चीज को यहां से sync कर सकते हो तो यहां से option कभी कभी जो है by default में नहीं आता तो यह आपको ध्यान देना होता है और जाकर जो है उसको sync करना होता है तो अगर आपने अभी तक इस चीज को नहीं किया तो आज इस वीडियो देखने के बाद तुरंट जाकर कर लीजे इससे आपको यह support मिलेगा कि in future कभी कुछ चीज से गलती से delete हो जाती है तो आप जो है sync कर सकते हो उसको और कभी कभार क्या होता है आपका device य इनेबल नहीं किया है तो उसके चलते आपको थोड़ी सी तकलीफ होती है तो इस शरीए आप जो है यहाँ पर manage single album option में जाहिए and enable कर दीजिए sought by people यह आप करना चाहो तो कर सकते हो और download photos from xiaomi cloud automatically यह भी आप enable करके रखिए ताकि कभी आपका important message जो है वो छूट ना जाए और automatically जो है वो restore हो जाए download quality यहाँ से आपको option पूछ रहा है original file चाहिए high quality चाहिए वो आपके इसाब से आप select कर सकते हो अगला है gallery pics तो आप देख सकते हो select best photos तो अगर आपका same photo या आप समझे रहे न identical photos तो यहाँ से वो select best photo करके उस चीज़ को क्या है restore कर लेता है and browse के समय हमें only show local album करना है तो इसको आप जो है enable या disable कर लीजिए आपके according local album को अगर आपको hide नहीं करना तो इसको enable आप कर सकते हो view hidden albums के लिए आप देख सकते हो यहाँ पर आपको दिखाई देगा अगर आपका होगा तो each slide for तो आप देख लीजिए कितने interval of time के बीच में आपको चाहिए उससाब से so यह रहा हमारा gallery के section का settings उसके अलाव आपको collage का option दिखाई देता है जहाँ पर आप चाहो तो कुछ pics को इस तरीके से select कर सकते हो मैं randomly आपको choose करके बता रहा हूँ so आप देखे इसको क्या करना है tick कर लेना है फिर आपको यह inbuilt feature बहुत अच्छी तरीके से देता है layout वगरा so poster form में आप देख सकते हो layout कौन सा चाहिए आपको आप आपके हिसाब से यहाँ पर decide कर सकते हो so यह आपको अच्छा खासा option यहाँ पर मिल जाता है and यहाँ पर मैं tick कर दूँ तो आपको थोड़ा बहुत और भी film roll के भी यहाँ पर दिखाई देंगे so इस तरीके से भी आप जो है यहाँ पर देख सकते हो और एक चीज को थोड़ा time लगेगा आराम से आप देख लीजेगा इस चीज को अगर आपको कोला जोगरा बनाने में interest है तो clip में भी आप देख सकते हो यहाँ पर मान लीजे कुछ चीज को आपने select कर देना है यहाँ पर so minimum 3 का requirement है यहाँ पर तो वो कर लीजे आप यहाँ पर and template और music डाल सकते हो तो कितनी अच्छी बात है आपको MI gallery की यह सब hidden features जो है आज पता चल गई बतलब आप जो है यहाँ पर एक चोटा सा वीडियो भी create कर सकते हो जो आपके gallery में है तो आपको इस चीज को अलग से import करने की जरूरत नहीं है I hope आप समझ रहे हो कि मैं क्या कहना चाहरा हूँ यहाँ पर जैसे कि आप अलग-अलग video editor आप यूज करते हो photos या videos को import करकर आप जो है अच्छे से video बना कर उसको export करते तो वो सारी चीजों के requirement आप नहीं होगी क्योंकि इसमें जो है 10 seconds तक के photos के video बना सकते हो and आपको longer video का भी option मिल जाता है यहाँ पर अगर आप बनाना चाहो तो आपके according music डाल सकते हो यहाँ पर कई सारे आपको download करने के लिए option भी देख जाते है edit करने के लिए पर आपको option देख जाता है तो आप edit भी कर सकते हो चीज जो है add करना है या preview करना है तो वह भी आप यहाँ से देख सकते हो तो आपको I hope 99% लोगों को नहीं पता होता क्योंकि यह चीज वह access कभी करते ही नहीं है तो इस चीज को आप ध्यान में रखे क्योंकि यह चीज बहुत ही अच्छा है आप photo का collage बना के उस चीज को music डाल के थोड़ा सा आप जो है उसको एक video में convert करके export कर सकते हो जो है कि यह अच्छा चीज आपको यहाँ पर दिया गया है तो यही triple dot के अंदर यह सारी settings जो थी मतलब hidden settings hidden नहीं कहेंगे actually आपने इसको जो है नजर अंदास किया हुआ है क्योंकि आप कभी इस चीज को नहीं use करते तो यहाँ पर मैं free up space का भी बता देता हूँ आपको यहाँ से आप जो है देख सकते हो पहले तो scan होगा आपका और कौन सी unnecessary चीज़े है या MI जो है आपको recommend करेगा आपको क्या करना है उस चीज को uninstall कर देना है या delete कर देना है तो जैसे मैं आपको बता हूँ delete screenshot का option आ रहा है मुझे तो मैं वो delete कर सकता हूँ ताकि मेरे space जो है वो थोड़ा सा बढ़ जाए तो आप देख सकते हो यहाँ से जो आपको नहीं चाहिए आप देख सकते हो एंड उसके बाद कुछ इस तरीके से आप उस चीज को delete करके थोड़ा बहुत space जो है उसको free कर सकते हो तो ध्यान से आपको देखना होगा क्योंकि यह जो है आपके storage प्रेज में नहीं है यह जो है आपके MI cloud में है तो यह cloud का जगा जो है यहाँ पर cover हुआ है तो इसको आप easily यहाँ से free कर सकते हो तो यह जो था hidden feature था और आपने आज इस चीज को देख लिया यहाँ पे क्योंकि आप अगर चाहो तो यहाँ से sync भी कर सकते हो आपके device में restore भी कर सकते हो बट आपको जो है delete करना हो cloud में तो वो भी आप कर सकते हो so friends आज के इस वीडियो में पस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो please like करना, share करना and subscribe करना क्योंकि इस से क्या होगा हमें motivation मिलेगा और हम आपके लिए जो है नए नए वीडियो बनाते होंगे so thank you and bye-bye मिलते हैं next video में